अगर आप real estate में इन्वेस्ट करना चाहते हैं लेकिन आपके पास करोड़ों इन्वेस्ट करने के लिए नहीं है, तो कैसे आप मात्र चार सौ रुपए में अपनी real estate investing जर्नी शुरू कर सकते हैं, जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, हर एक हिंदुस्तानी मिडिल क्लास फैमिली का सपना होता है कि घर पे छत हो, घर पे सर पे, सर पे छत हो, सर पे छत हो। वीडियो के स्टार्ट में ही बमर, सर पे छत हो। Real estate ओन करना, एक घर ओन करना हर एक मिडिल क्लास फैमिली की दिली ख्वाहिश होती है। एंड उसके चलते real estate as an investment asset सालों से इस देश में फेमस है। इतने सारे बिजनेसेस हैं जिन्होंने real estate पे ही इतने करोड़ों पैसे इन्वेस्ट किए हैं और कमाए भी हैं, because in the last forty fifty years real estate, specially in the top cities of this country, has just gone through the roof. Delhi, Bombay, Bangalore, Hyderabad, Chennai, अगर आप इन टॉप शहरों के मेन मार्केट्स को देखेंगे तो जिन लोगों ने सत्तर में, अस्सी में real estate खरीदा था, घर, ऑफिसेस, वो अब करोड़ों की जमीन पे बैठे हुए हैं and earning brilliant rental income. So the good thing about real estate is that वो ना ही सिर्फ आपको एक स्टेडी रेंटल इनकम देता है, क्योंकि आप उसको किराए पे डाल सकते हैं एंड then उससे इनकम बना सकते हैं, it also gives you capital appreciation. इसका मतलब कि जमीन जिस पे वो real estate है उसके दाम बढ़ते रहेंगे जैसे जैसे जमीन कम होती रहेगी, स्केर्स होती रहेगी, and that will also give you a return at the end of it. इसीलिए बहुत सारे लोग जब अपने घर खरीदते हैं, लाखों के खरीदे होंगे, वो अब करोड़ों के बन चुके हैं and they are actually multi millionaires with just the real estate in asset. Fun fact, मेरे जो ड्राइवर हैं वो फरीदाबाद से हैं और मेरा ये मानना है, हालांकि मैं उसको प्रूव नहीं कर सकता, कि जितना मेरे ड्राइवर के पास एग्रीकल्चरल लैंड है उसके चलते उनका नेटवर्थ मुझसे कहीं ज्यादा है। डिस्पाइट द फैक्ट कि इक्विटी, यूएस मार्केट, क्रिप्टो, यहां वहां लगा हुआ हूं मैं, लेकिन उनका जो नेटवर्थ है वो मेरे नेटवर्थ से ज्यादा होगा because he is sitting on mega acres of agricultural land जो मेरे पास कभी नहीं था। सो real estate में इन्वेस्ट करना is something that a lot of people want to do, but the big limitation is the ticket size. Real estate में इन्वेस्ट करने के लिए आपको लाखों करोड़ों रुपए चाहिए होते हैं and that becomes a really big item, specially for early investors to let go of. Loan लेके मैं real estate में इन्वेस्ट करने की कभी भी सलाह नहीं दूंगा because that is something which almost never works. आपका जो रेंटल इनकम है और जो आपका रिटर्न है उसको जोड़कर मोटा मोटा आपका शायद लोन का इंटरेस्ट अमाउंट में ही चला जाएगा। Not something that I would recommend. मैंने एक पूरा वीडियो बनाया था on what are the returns from real estate investing और उसमें दो चीजें बहुत क्लियर थी। एक, commercial real estate is far better than residential real estate. क्यों? क्योंकि उसका रेंटल यील्ड जो है वो ज्यादा होता है। रेंटल यील्ड क्या होता है?
आपके साल में जो आपको रेंटल इनकम मिलेगी वो कितना परसेंट है प्रॉपर्टी वैल्यू का। नंबर दो, जब भी आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, इस रेंटल यील्ड को बढ़ाने के लिए you need to be in the prime property and all of that is a lot of work. तो real estate में इन्वेस्ट करने के लिए ना ही सिर्फ कैपिटल चाहिए बट वक्त भी चाहिए और एक पूरे इस तामझाम को संभालने के लिए दिमाग भी चाहिए। And that is not something which everybody has. इसी के चलते a great alternative to real estate investment is called REIT, Real Estate Investment Trust. And इस वीडियो में मैं आपको REIT से इंट्रोड्यूस कराऊंगा। बहुत नया लेकिन बहुत ही अच्छा ऑप्शन हिंदुस्तान में जन्म लेना शुरू हुआ है। And I am convinced that over the next several years and decades REIT will become a phenomenal way for any retail investor to invest in the real estate market without buying the actual property. अब REIT काम कैसे करता है, म्यूचुअल फंड कैसे काम करता है? म्यूचुअल फंड में आप बोलते हैं कि यार मुझे निफ्टी 50 का म्यूचुअल फंड खरीदना है, मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के जो टॉप 50 स्टॉक्स हैं वो मुझे खरीदने हैं। अब वो सारे स्टॉक्स अगर मुझे एक एक खरीदने पड़ेंगे तो फिर तो बहुत सारा पैसा लग जाएगा। इतना पैसा मेरे पास नहीं है, मेरे पास तो सिर्फ पाँच सौ हजार रुपए महीना एसआईपी करने के लिए, तो वो कैसे करें? All of this is managed by a mutual fund. तो म्यूचुअल फंड क्या बोलता है? वो बोलता है इन टॉप 50 स्टॉक्स में हम इन्वेस्ट करेंगे, लेकिन हम बहुत सारे हजारों लाखों ऐसे इन्वेस्टर्स लाएंगे जो छोटा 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 अमाउंट देंगे, उससे हमारे को एक करोड़ों का कॉर्पस मिलेगा और उस करोड़ों के कॉर्पस को एक फंड मैनेजर मैनेज करेगा। वो आपकी सारा, वो आपके लिए सारा रिसर्च करेगा। दे विल फिगर आउट कौन से 50 स्टॉक हैं, दे विल फिगर आउट कब खरीदने हैं, दे विल फिगर आउट कितने खरीदने हैं, दे विल फिगर आउट कि कौन कौन से बैलेंसेस करने हैं, कि इसका वेटेज बढ़ा दो, इसका वेटेज कम कर दो, एटसेट्रा एटसेट्रा। एंड उसके लिए हम एक छोटा सा परसेंटेज चार्ज करते हैं। That is the concept of mutual fund. The exact same way an REIT also works. तो REIT आप अज्यूम करिए एक डेवलपर है या एक कंपनी है या एक ट्रस्ट मैनेजर है, एंड वो बोलते हैं कि यार हमें ना ये एक कमर्शियल बिल्डिंग खरीदनी है, एंड इस कमर्शियल बिल्डिंग को खरीद के हमारा जो रेंटल इनकम होगा और जो ये कमर्शियल बिल्डिंग का कैपिटल अप्रिसिएशन होगा वो सारा हम आपको देंगे, but we will manage it for you. हम सारे चीजों की जिम्मेवारी लेंगे। रेंटल सही से आ रहा है कि नहीं, रेंटल कलेक्ट करना, सारा पेपर वर्क, लीगल वर्क, सारे टैक्सेस फाइल करना, वो सारी जिम्मेवारी हमारी है। आपको सिर्फ अपना पैसा डालना है। And the best thing is that they allow for fractional ownership. Technically आप एक बहुत बड़ी बिल्डिंग का एक छोटा सा पार्ट ले रहे होंगे, डिपेंडिंग ऑन कि आपने कितना अमाउंट उसमें इन्वेस्ट किया होगा। तो REIT के बेनिफिट्स क्या हैं? नंबर वन, बहुत ही कम अमाउंट में आपको real estate की ओनरशिप मिलने लगती है। Both the benefits of real estate, rental income ही नहीं, कैपिटल अप्रिसिएशन भी। तो the company which is managing या जो trust which is managing this REIT, वो रेंटल इनकम लेगी, वो कैपिटल अप्रिसिएशन को बुक करेंगी एंड उसके बेनिफिट्स आपको मिलते रहेंगे in the form of dividends जो आपको रेंटल इनकम के मिलते रहेंगे, in the form of the price of the unit जो बढ़ता रहेगा। तो जैसे जैसे कैपिटल अप्रिसिएशन होगा वैसे वैसे प्राइस ऑफ द यूनिट बढ़ेगा। द सेम वे कि एक म्यूचुअल फंड के एनईवी वैल्यू जो है या नेट एसेट वैल्यू जो होती है वो बढ़ती है just as the stocks keep performing well. So that's benefit number one. Benefit number two, आप डिफरेंट लोकेशंस में डिवर्सिफाई कर सकते हैं। तो आप बोल सकते हैं मुझे बैंगलोर के real estate के इन्वेस्ट करना है, मुझे बॉम्बे के real estate में इन्वेस्ट करना है, मुझे दिल्ली के real estate में इन्वेस्ट करना है, मुझे टीयर टू सिटीज में इन्वेस्ट करना है। तो all of those options are technically available. अभी नहीं है हिंदुस्तान में, लेकिन धीरे धीरे as REITs become more and more common ये सारे ऑप्शंस आपको मिलने शुरू हो जाएंगे because it allows for different trust to have different investment approaches जो आप अग्री करते हैं या नहीं एंड अकॉर्डिंगली इन्वेस्ट करते हैं। नंबर तीन, जैसे मैंने बताया कोई हैसल नहीं है, कोई एडमिनिस्ट्रेटिव हैसल नहीं है, आपको किराएदार नहीं ढूंढने हैं, आपको पेपर वर्क नहीं करना है, आपको लॉयर्स के साथ चिक चिक नहीं करनी है, प्रॉपर्टी टैक्स नहीं देना है, रजिस्ट्री नहीं करवानी है। All of that is taken care of by the trust and that is the best part. Number four, actually best part वो नहीं था, ये है। मैं कितने बेस्ट पार्ट बोलता हूँ। बेस्ट पार्ट जो जनरली मैं वाउच कर सकता हूं इज द लिक्विडिटी. ये जो REIT यूनिट्स होते हैं ये मार्केट में या स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड होते हैं। इसका मतलब आपको अगर कभी भी किसी भी वक्त पैसे की जरूरत होगी तो जैसे आप स्टॉक्स बेच के इंस्टेंटली पैसा टी प्लस वन इंस्टेंटली एक दिन या दो दिन के अंदर पैसा अपने बैंक अकाउंट में ला सकते हैं, वैसे ही आप REIT के यूनिट्स बेच के अपना पैसा एक या दो दिन में वापस ला सकते हैं। सो इट्स नॉट लाइक अरे पैसे की जरूरत हो गई है तो घर बेचना है, पता नहीं कहाँ मिलेगा ग्राहक, कौन खरीदेगा, नेगोशिएशन, वो सारी चीजें नहीं है। It is a freely traded commodity on the exchange and that is why the liquidity in a real estate industry is unparalleled. आप REIT पे ट्रस्ट करें कि नहीं, and that is something which a lot of people ask. So number one, ये जानना जरूरी है, REITs are regulated, ये फ्री फॉर ऑल नहीं है। तो Ankur Warikoo एक REIT खोल के एक्सचेंज पे नहीं डाल सकता। सेबी रजिस्टर्ड है, सेबी रेगुलेटेड है, तो सारे जो REITs होते हैं वो सेबी एडमिनिस्ट्रेट करता है, जस्ट द सेम वे कि कोई भी कंपनी अगर लिस्ट होती है एक्सचेंज पे तो वो सेबी के थ्रू जाएगी। सेकंड, बहुत ही बढ़िया, एटलीस्ट 80% ऑफ द REIT का जो अमाउंट है, ये जो कॉर्पस जो उन्होंने कलेक्ट किया है, that has to be deployed in commercial real estate. तो रेजिडेंशियल पे नहीं, commercial real estate पे, which if you remember has a higher rental yield, and इसी के चलते आपको ज्यादा रेंटल इनकम मिलेगी, आपकी REIT का जो इन्वेस्टमेंट होगा वो अच्छे से बढ़ता रहेगा because you will get more bang for your buck. And number three, redistribution या डिस्ट्रीब्यूशन लॉज होते हैं। जो रेंटल इनकम आती रहती है, सभी बोलती है कि उसको मैंडेटरी रूप में या कंपल्सरी रूप में आपको डिविडेंड्स देकर डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। You can not keep all of it for doing what you want to do. तो आई थिंक 90% होता है जो रेंटल इनकम होती है वो डिस्ट्रीब्यूट होनी चाहिए एज डिविडेंड इनकम, तो आपका रेगुलर इनकम आता रहेगा, ज्यादा नहीं होता, 5-6% ऑफ योर टोटल वैल्यू, लेकिन जो भी है अच्छा है, आता जा रहा है। प्लस कैपिटल एप्रिसिएशन तो हो ही रहा है, क्योंकि जैसे जैसे जमीन की कीमत बढ़ रही है आपके यूनिट की कीमत भी बढ़ रही है। तो आइए एक REIT को देखते हैं एंड उसमें थोड़ा घुसने की कोशिश करते हैं। तो मैं ज़ीरोधा पे हूँ, काइट पे, एंड मैंने एम्बेसी ऑफिस पार्क्स का REIT दिया है। एम्बेसी एक बहुत ही बड़ा साउथ लार्जली, लेकिन धीरे-धीरे नेशनल फुटप्रिंट है, डेवलपर है। वीवर्क को आप जानते होंगे, तो वीवर्क और एम्बेसी का एक टाई अप है। तो जहां जहां भी आपको वीवर्क दिखेगा, ज्यादातर वो जो वीवर्क्स हैं वो एम्बेसी की बिल्डिंग में है, which is always a great sign. तो ये एक REIT है। मैं इसका पूरा डिटेल इन्फो देखना चाहता हूं, तो I will go here, ticker tape, I don't know if you use it और नॉट, बट बहुत ही बढ़िया सा एक रिसर्च प्लेटफॉर्म है। तो let's see what the return. तो सबसे पहले तो आपको ये दिखेगा कि it is like a stock price, right. तो एक दिन में, जैसे ये आज के दिन का मैं मूवमेंट देख रहा हूँ, 390 हाई था, 382 लो था, तो 382 और 390 के बीच में रहा। This is like a proper stock movement. तो आप इसको खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं, जितनी बार भी खरीदना चाहें, बेचना चाहें कर सकते हैं। Let's look at the 1 year return. 1 year return 21%, so not bad at all, in fact very very good. ये सस्टेनेबल नहीं है, तो over a period of time शायद ये डिप हो जाता है, लेकिन 5 ईयर को देखते हैं। 5 ईयर, वाह, 22%, हाँ, तो मतलब 5 साल पे आपको ऑन एन एवरेज 22% रिटर्न मिला है, which is quite brilliant from a return perspective. अगर आप मैक्स देखेंगे तो जब से शुरू हुआ था ये सर, तो वही 22.39% है, विच इज गुड। आप फाइनेंशियल्स देखेंगे तो you can see how the financials have move. तो टोटल रेवेन्यू जो है वो कितना है, करीब 3100, ये सर करोड़ों में है, करोड़ों में, हाँ करोड़ों में, ठीक है, तो 3185 करोड़ है। एबिटडा 2500 करोड़, तो क्वाइट इंप्रेसिव। ईपीएस देखेंगे, मतलब अर्निंग्स पर शेयर कितनी है, तो करीब करीब 9 रुपये, so on and so forth. Pay out ratio देखेंगे तो मोटा मोटा 2.64, right, so 2.64% is what they paid out. ये डिविडेंड पर शेयर है 21 रुपए। तो अगर आपके पास एक शेयर था तो आपको साल में 21 रुपए मिले, which is the dividend that you got by virtue of the rental income that they did. Holdings, तो अगर आप होल्डिंग्स देखेंगे तो प्रमोटर जो हैं वो 61% होल्ड करते हैं, म्यूचुअल फंड है, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस हैं, तो this gives you a sense of कि कितना अच्छा उसका स्प्रेड है of holdings and so on. And this is how you would evaluate whatever is the REIT. अगर आपको खरीदना है तो it's a normal buying process, जैसे ज़ेरोधा पे खरीदते हैं तो एक यूनिट अभी है अराउंड 385 रुपीज का, ये लास्ट एंडिंग थी, तो आप 385 रुपीज में टेक्निकली जैसे मैंने बताया वीडियो की शुरुआत में चार सौ रुपए के अंदर अंदर आप real estate की इन्वेस्टमेंट जर्नी शुरू कर सकते हैं। जैसे जैसे एम्बेसी बढ़ता रहेगा वैसे ही आपका इन्वेस्टमेंट भी बढ़ता रहेगा। What are the others that you can evaluate? The other one is Mindspace. तो माइंड स्पेस आर आर पे अगर जाएंगे यू विल सी यही mind space business parks, detail info देखेंगे तो वही टिकर टेप पे एक साल का रिटर्न अराउंड 17%, नॉट बैड। पांच साल का रिटर्न अगर आप देखेंगे अराउंड 15%, अगेन नॉट बैड। एम्बेसी यूजुअली सबसे बढ़िया है। There aren't too many options of REITs. I think तीन ही है, एम्बेसी है, माइंड स्पेस है, एंड ब्रुकफील्ड है। लेकिन if you want to invest then my suggestion will be आप तीनों में एक एसआईपी करिए, जितना स्मॉलेस्ट अमाउंट पॉसिबल है उतना करिए, because then you will get a good nice happy exposure to real estate. कभी कोई ऊपर कभी कोई नीचे, but your spreads of return will be evened out. This is how you can start your real estate journey with the smallest amount possible and still ride on the real estate footprint that our best developers have. मेरा विश्वास ये है कि अगले पांच दस साल में real estate in India, specifically commercial real estate in India, boom करेगा, क्योंकि there is a lot of infrastructure that is getting planned, there is a lot of industry push that is happening, there is a lot of make in India push that is happening. तो commercial real estate is almost always the beneficiary of every economic growth जो किसी भी कंट्री विटनेस करती है, and that is why at least I remain bullish कि अगर मुझे इक्विटी से कम एक ऑलमोस्ट सेफर ऑप्शन इन्वेस्टमेंट का चूज करना होगा, then REITs is a great alternative. I don't think REITs equities को रिप्लेस कर सकते हैं, क्योंकि इक्विटी ग्रोथ हमेशा मेरा मानना है ज्यादा ही रहेगी। लेकिन अगर आप एक लोअर रिस्क लोअर रिटर्न से खुश हैं, then I think REITs could be a terrific way for you to bite into the real estate asset class and start your real estate investing journey. I hope this was useful. Ankur Warikoo signing off.
YouTube Shorts के लिए एक डेडिकेटेड चैनल लॉन्च किया गया है जिसपे आप सिर्फ वो 60 सेकंड के शॉर्ट्स देख सकते हैं। No long format content to confuse you and hopefully those 60 seconds will help you just as much as these long format videos do. Subscribe करिए, पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में लिंक है to the Warikoo Shorts channel.